दोस्तों, आज का नाश्ता तो कुछ ऐसा है जो बच्चों और बड़ों दोनों के मुंह में बहुत ही ज़्यादा पानी लाने वाला है। टेस्ट का तो पूछिए मत, बहुत ही टेस्टी लगता है और बनाने में भी बहुत आसान है। इसको मैं तीन तरीके से बताऊंगी, जो तरीका आपको इजी लगे उस तरीके से बनाइए। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। इसको बनाने के लिए भी जो घर में सामान अवेलेबल होता है ना, बस हम उसी से बनाएंगे। तो सबसे पहले आपको दो कप सूजी ले लेना है। जो महीन वाली सूजी होती है ना, बस उसी को लीजिएगा। फिर दो बड़े चम्मच हम चावल का आटा ले लेंगे और एक कप हम दही लेंगे। फिर हम नमक डाल देंगे अपने स्वाद के अनुसार। अब डालेंगे इसमें एक चम्मच ऑरिगेनो, आप मिक्स्ड हर्ब्स भी डाल सकते हैं। फिर मैं डाल रही हूँ एक चम्मच चिली फ्लेक्स, आप इसको अवॉइड कर सकते हैं बच्चों के हिसाब से जैसे बनाना हो। फिर थोड़ा-थोड़ा करके हम पानी डालेंगे, एक बार में नहीं डालेंगे क्योंकि हमें लम्स हटाने हैं और उतना ही पानी डालना है जितनी देर में ये हमारा रनिंग कंसिस्टेंसी ना हो जाए। तो देखिए मैं थोड़ा-थोड़ा पानी डाल रही हूँ और करीब मेरा दो कप पानी लग गया था। तो देखिए अभी लम्स हटा रहे हैं, धीरे-धीरे हटाएंगे और पानी मिलाते रहेंगे। तो बस इस तरह की हमें कंसिस्टेंसी चाहिए। तो जब आपकी ऐसी कंसिस्टेंसी हो जाए तो आप इसको ढक के 10 मिनट के लिए रख दीजिए। अब 10 मिनट हो चुके हैं, हम सब्जियां मिलाएंगे। तो एक कप मैंने गाजर मिलाई, एक कप शिमला मिर्च, आप अपने मनपसंद कोई भी सब्जी मिला सकते हैं। फिर मैंने एक कप प्याज डाला है, प्याज आप स्किप कर सकते हैं, और आधा कप मैंने धनिया डाली है। तो आप इसमें और भी बहुत सारी तरीके की सब्जियां मिला सकते हैं, जैसे कॉर्न वगैरह मिला सकते हैं, बहुत अच्छा स्वाद आता है। और इसको अब अच्छे से मिला देना है। तो इतना अच्छे से मिक्स करना है कि जो है आपका बड़ा गाढ़ा सा ये एक बैटर बन जाएगा। देखिए 10 मिनट में ना सूजी फूल जाती है। तो पहले अगर आपने पानी ज़्यादा भी हो गया है तो सूजी फूल जाएगी, तो गाढ़ा बैटर मिल जाएगा। अब हमने इसमें डाला है आधा चम्मच इनो, आप बेकिंग सोडा भी डाल सकते हैं। और उसको एक्टिवेट करने के लिए ना मैंने एक चम्मच थोड़ा सा पानी डाला है और थोड़ा ही इसको हिलाना है जितनी जितना कि पूरे बैटर में हमारा इनो मिल जाए। बहुत तेज़ से मत फेंटिएगा, नहीं तो ना हमारा बैटर बैठ जाएगा और फूलेगा नहीं। तो अब पहला तरीका दिखा रहे हैं, उसमें मैं सैंडविच मेकर में यही बैटर डालूंगी। तो पहले मैंने घी से थोड़ा ग्रीसिंग कर ली है। अब मैंने जो है यहाँ पे ढक्कन पे भी देखिए मैं घी लगा रही हूँ। तो आप इस तरह से ना चाहें तो ना करें, आप बैटर के ऊपर भी घी डाल सकते हैं। तो अब इतना हमें बैटर डालना है जितना कि हमारा पूरा ये कवर हो जाए। अब इसको गोल्डन ब्राउन होने तक हम पकाएंगे। तो बहुत ज़्यादा भी नहीं पकाना है, नहीं तो ये थोड़ा टाइट हो जाएगा। तो इस तरीके में हमें 10 मिनट लगते हैं। अब दूसरा तरीका देखते हैं जो फास्टेस्ट है और सबसे मेरा भी फेवरेट है, बहुत ही जल्दी बनता है। तो इसके लिए मैंने एक छोटा सा तड़का पैन ले लिया है और उसमें घी या बटर आप कुछ भी डाल दीजिए। मैंने घी डाला है और अच्छे से जब घी मेल्ट हो जाएगा ना तो दो से तीन बड़े चम्मच आप जो है बैटर डाल दीजिए।
और बस हम इसके बाद इसको ढक देंगे। ढकने के बाद हमें करीब इसको तीन से चार मिनट पकने देना है। तो स्टीम में जो है ये पक जाएगा। जब ढकेंगे तो स्टीम में पक जाएगा और ऊपर की लेयर देखिए इस तरह से एकदम ड्राई हो जाएगी। तो बस अब आराम से इसको फ्लिप कर दीजिए। जब आप पलट देंगे ना तो बहुत ही अच्छा भूरा कलर आता है। तो पलटने के बाद भी हमें करीब दो से तीन मिनट पकने देना है। तब आप ढक्कन नहीं भी लगाएँगे तो हमारा चलेगा। तो अब अलग से घी डालने की ज़रूरत नहीं है, उतने में ही ये पक जाएगा। तो बस अब दो मिनट और पकाएँगे और बहुत फटाफट ये बन गया है देखिए। अब चलते हैं तीसरे तरीके की ओर। तो इसके लिए आप एक छोटा फ्राई पैन ले लीजिए, छोटा लीजिएगा, बड़ा नहीं लीजिएगा, और उसमें घी या बटर डाल दीजिए, अच्छे से पूरा कोट कर लीजिए हिला के, और उसके ऊपर हम अब अपना बैटर डाल देंगे। और इतना बैटर डालना है कि ये पूरा जो नीचे का सरफेस है ना वो कवर हो जाए। तो इसमें खूब सारा बन जाता है। तो सबसे इजी मतलब जो आ, कई लोगों को खिलाने के लिए सबसे अच्छा तरीका यही है। तो इसको पकाने में हमें पाँच से छः मिनट पहली एक साइड में लगेंगे, फिर दूसरे साइड तीन से चार मिनट लगेंगे। तो पाँच से छः मिनट के बाद देखिए ऊपर की सतह एकदम जो है ड्राई हो गई है और ये अब तवा, ये जो फ्राई पैन है ना नीचे का उसने छोड़ दिया है और आराम से पलट जाता है, कोई परेशानी नहीं होती है। बस अब तीन चार मिनट आप और कुक कीजिए और जब करीब दो मिनट के बाद ना इसको जो है ऐसे आप स्लाइसिंग कर दीजिए। तो जब स्लाइसिंग कर देंगे ना तो बीच के जो कहीं पे अगर नहीं पका होगा तो वो भी पक जाएगा। बस जब स्लाइस हो जाए, जब बना देंगे आप तो बीच में थोड़ा सा घी डाल देंगे और करीब एक मिनट बाद हमारा ये पूरा रेडी हो गया है। तो देखिए ये फास्टेस्ट तरीका एकदम पिज़्ज़ा से भी बेटर टेस्ट आता है, आप ट्राई करिएगा। तो अब करीब दस मिनट हो चुके हैं, हमारा ये सैंडविच भी रेडी हो गया है। बहुत रेड मैंने नहीं किया है क्योंकि बहुत रेड करने में क्या होता है ना कि जो है ये थोड़ा सा टाइटनेस आ जाती है, तो इसी में सबसे ज़्यादा टाइम लगता है सैंडविच में। बाकी दोनों बहुत अच्छे तरीके हैं। तो देखिए हमारा नाश्ता एकदम बढ़िया तैयार है और बहुत बहुत टेस्टी लगता है। आप बना के ज़रूर देखिएगा और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि कैसा लगा। और अच्छा लगे तो please like, subscribe and share तो भूलिएगा नहीं। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए। धन्यवाद।